हे गाइस मैं शीतल स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल में। तो भाई सबसे पहले तो आप सभी को मेरी तरफ़ से प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे। डियर फ्रेंड्स तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ हेल्दी रेसिपी। अगर आपके घर में भी छोटा सा क्यूट सा बेबी है, अगर वो दुबला पतला है, उसका बिल्कुल भी वेट इंक्रीज नहीं हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा टेंशन है तो आप घर पे ही हेल्दी तरीके से आप अपने बेबी का वेट है जो किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों से यही शेयर करने वाले तो चलो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है तो चलो वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। और भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो मेरे प्यारी सी बेटी के प्यारे प्यारे मोमेंट्स हैं, उसने जो माइलस्टोन अचीव किए थे, वो मैंने यहाँ पे थोड़े से कैप्चर कर लिए और यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं कटोरी की हेल्प से इसको आगे बढ़ाने के लिए इंक्रीज कर रही हूँ ताकि ये आगे आए धीरे धीरे से और इसका माइलस्टोन है फ़िज़िकल डेवलपमेंट है, वो अच्छे से हो जाए। तो चलो भैया हम वीडियो का यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। अगर आप भी अपने बेबी का वेट बढ़ाना चाहते हैं तो उसे अपने बेबी को खाने के लिए ये ज़रूर दीजिएगा। सिंपल सी रेसिपी है बनाने में, कुछ मतलब इतने अंतर भी नहीं पड़नी है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें सिर्फ़ एक आलू की आवश्यकता मतलब एक आलू चाहिए होता है स्टार्टिंग में। आलू को यहाँ पे अच्छे से धुल करके उसको यहाँ पे कट कर लेना है। आलू जो होते हैं कि वो बेबी के जो वेट गेन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रोल निभाता है। और इसे बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पीसेस नहीं करने हैं। नॉर्मली जो हमारे आलू को हम जैसे कट करते हैं सिंपल तरीके से, वैसे ही इसको यहाँ पे कट करना है मीडियम साइज़ में।
और उसको
यहाँ पे हम एक बाउल में निकाल के साइड में रख दे देंगे पानी में भिगो करके। और उसके बाद वही नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है हमारा वो है चावल। चावल को मैंने पानी में पहले ही भगो करके रख दिया था ताकि ये अच्छे से मतलब फूल जाए। और वही उसके बाद हमें आवश्यकता पड़ती है कुकर की और उसके बाद हमें गैस के फ्लेम को ऑन करना है और उसके ऊपर उस कुकर को रखना है।
और
जब वो तो हल्का सा गर्म हो जाए तो उसके अंदर हमें सिर्फ़ हाफ़ स्पून है जो घी डालना होता है। घी डालने के बाद उसके अंदर हम जीरा डालेंगे। जीरा डालने के बाद थोड़ी सी हींग हमें यहाँ पे डालनी होती है। हींग का हम इस्तेमाल इसलिए करते हैं ताकि हमारे बेबी का जो पेट है वो ठीक रहे। और उसके बाद जो हमने कट किए हुए आलू को साइड में रखा था, उनको अच्छे से धुल लिया था, उसको यहाँ पे हम कुकर में डालेंगे। आलू डालने के बाद यहाँ पे भाई जो चावल थे, चावल को भी यहाँ पे हमें डालना होता है और उसके बाद इसको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देना होता है। और वही उसके बाद जो मेरे चावल आलू है यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गए थे, उसके बाद हाफ़ चुटकी मतलब नमक जितनी हमें आवश्यकता होती है, बेबी को थोड़ा ही नमक देना चाहिए हमें। उसके बाद चुटकी भर हल्दी और उसके बाद चुटकी भर हमें काली मिर्च की आवश्यकता होती है और ये डालने के बाद सारे इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे। और भाई यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों का अच्छे से यहाँ पे मिक्सअप कर दिया है और मिक्स करने के बाद जैसे एक कटोरी मैंने यहाँ पे भाई चावल लिए थे तो उसके अकॉर्डिंग हम दो कटोरी यहाँ पे मतलब एक गिलास यहाँ पे मैंने चावल पानी डाल दिया है, सॉरी। और पानी डालने के बाद इसको यहाँ पे अच्छे से मैं यहाँ पे मिक्सअप कर दूँगी और मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे कुकर को बंद करके रख दिया है। इसके बाद इसमें दो विसल आती है, दो जब सीटी अच्छे से यहाँ पे आ जाती है, जो तीसरी जब मेरी आती है तो उसको मैं मतलब बंद कर देती हूँ ताकि जब कुकर मतलब ठंडा हो जाए तो उसके बाद हमें फिर इसको यहाँ पे खोलना होता है। और यहाँ पे भाई मेरी दो सीटी आ चुकी थी और जो तीसरी मतलब आनी शुरू हुई थी तो मैंने यहाँ पे ना इसको बंद करके रख दिया था साइड में ताकि ये ठंडा हो जाए। और जब ये ठंडा हो गया था तो मैंने इसको खोल के देखा और इसकी ना अच्छे से मतलब जो चावल और जो आलू है हमारे यहाँ पे ये अच्छे से मतलब पक गए थे। और इसके बाद इसमें जो थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा जानबूझ के जैसे डालना होता है, क्योंकि बच्चे जो मतलब साबुत चावल नहीं खा सकते, अगर हम थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालते हैं तो उसमें बाद में ना फिर वो अच्छे से मैश हो जाते हैं। तो फिर हम यहाँ पे मैशर की हेल्प से जो आलू और चावल है उसको यहाँ पे अच्छे से मैश करना होता है ताकि छोटा बच्चा आसानी से इसे खा पाए। अगर मैश हो जाएगी तो बच्चे इसको आसानी से खा सकता है और उसके बाद हमें इसका एक बॉयल में, एक कटोरी में हमें निकाल लेना है। जो ये हमारा जो खाना ये बनकर तैयार हुआ है, ये बेबी के वेट गेन में काफ़ी हेल्प करता है। अगर आपके घर में भी बेबी है, अगर वेट कम है उसका तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैंने भी ये रेसिपी अपनी बेबी के लिए ट्राई की थी और इसका मैंने सिर्फ़ डेढ़ महीने में इसका रिज़ल्ट आया है इसका। तो भाई दोस्तों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, जो मैंने रेसिपी रेसिपी आज आप लोगों से शेयर करी, की है। मतलब और ये रेसिपी भी आप अगर अपने घर पे ट्राई कीजिएगा और आपके बेबी का वेट भी अच्छे से इंक्रीज होगा, आपका बेबी भी हंस पुष्ट हो जाएगा और दुबला पतला नहीं लगेगा। और इसके साथ मैं अपने वीडियो को भी एंड करती हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो जरा सी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और एक साथ में आप कमेंट भी कीजिएगा भी आप लोगों के मेरी वीडियोस कैसी लगी। और इसी के साथ बाय बाय, टाटा, राधे राधे, जय श्री कृष्णा।